अभी हाल ही में सिक्किम के नाथुला में एक हिमस्खलन की घटना हुई और जिसमें कुछ लोगों की मौत हुई है। तो हिमस्खलन के बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोगों के पास होना चाहिए और इससे जुड़ी हुई तमाम जानकारी को हम लोग देख भी लेते हैं। और स्क्रीन पर आप लोग कुछ पिक्चर्स भी देख रहे होंगे। अगर आप लोग सिक्किम जाएं तो देखिए हमारा प्यारा भारत आपको दिखाई दे रहा है और इसमें आप देखेंगे कि ये सिक्किम है। गंगटोक इसकी राजधानी है और राज्यों में देखें तो पश्चिम बंगाल से केवल एक राज्य से सीमा लगती है और देशों में देखें तो नेपाल से लगती है, चाइना से लगती है, भूटान से लगती है। एक क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है कि तीन देशों से सीमा लगती है। फिर आप देखते हैं कि नीचे ऑप्शन दे देगा उत्तर प्रदेश, बिहार, या आप देश आपसे कह दे जम्मू कश्मीर और सिक्किम, तो सिक्किम की लगती है नेपाल, चाइना, भूटान, ठीक है। और 16 मई 1975 में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में 32 सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट होना है और लोकसभा में भी एक सीट है। और इसका क्षेत्रफल देखें तो 7096 वर्ग किलोमीटर में आपका सिक्किम फैला हुआ है। क्या सिक्किम फैला हुआ है। ये हिमस्खलन होता क्या है? तो हिमस्खलन का मतलब होता है, आशय होता है पर्वत या ढलान से नीचे अचानक हिम, बर्फ, मलबे का तीव्र प्रवाह यानी कि बह कर आ जाना और जिसके नीचे लोग दब जाते हैं और उनकी मौत हो जाती है। यह भारी बर्फबारी, तीव्र तापमान में परिवर्तन या फिर मानव गतिविधि जैसे विभिन्न कारकों के कारण हो सकता है। और हिमस्खलन की संभावना वाले कई क्षेत्रों में विशेषज्ञ दल मौजूद होते हैं जो विभिन्न तरीकों जैसे कि विस्फोटक, बर्फ अवरोधक और अन्य सुरक्षा उपायों का उपयोग करके हिमस्खलन के जोखिमों की निगरानी और नियंत्रण करते हैं, जिससे जान माल की हानि ना हो। अगर प्रकारों में देखें तो हिमस्खलन के प्रकार देखें तो चट्टानी हिमस्खलन जिसमें टूटे हुए चट्टानों के बड़े खंड होते हैं। हिमस्खलन तो जो सामान्यतः आप देखें ग्लेशियर के आसपास के क्षेत्र में होता है। मलबा हिमस्खलन इसमें आप देखें जिसमें कई प्रकार की असंबद्ध सामग्री होती है जैसे चट्टान और मृदा। इनके कारण की अगर हम लोग बात करें तो मौसम की स्थिति के कारण भी हो सकता है, जैसे भारी बर्फबारी, तेजी से तापमान परिवर्तन और तीव्र हवाएं, बारिश सभी हिमस्खलन की स्थिति उत्पन्न कर सकते हैं। ढलान की स्थिति भी इसके लिए जिम्मेदार हो सकती है, इसका कारण हो सकती है। ढलान की तीव्रता, अभिविन्यास और आकार हिमस्खलन की संभावना को बढ़ा सकता है। उत्तल आकार के साथ खड़ी ढलान वाले क्षेत्र में विशेष रूप से हिमस्खलन की संभावना होती है। स्नोपैक की स्थिति, स्नोपैक की संरचना और स्थिरता भी हिमस्खलन की स्थिति में योगदान दे सकती है। स्नोपैक के भीतर हिम या बर्फ की कमजोर परतें इसके गिरने और हिमस्खलन को प्रेरित करने का कारण बन सकती हैं। मानवीय गतिविधि भी कारण हो सकती है।
स्कीयर्स, स्नो मोबाइल मोबाइलर्स और अन्य मनोरंजन करने वालों द्वारा ढलान पर किसी जाने वाली गतिविधि से हिमस्खलन की घटनाएं भी हो सकती है। प्राकृतिक घटनाएं भी, जैसे भूकंप हो गया, जैसे भूमि का कांपना या फिर ज्वालामुखी विस्फोट हुआ, या आप देखिए पहाड़ों के टूटने आदि से भी हिमस्खलन की घटनाएं हो सकती है। एक तो आप लोगों ने हिमस्खलन सुना होगा, एक भूस्खलन सुना होगा, तो दोनों में अंतर क्या है? तो भूस्खलन और हिमस्खलन दोनों ही बड़ी गतिविधियां हैं, लेकिन उनका परिवेश और कारक भिन्न होता है। हिमस्खलन किसी पहाड़ या ढलान से नीचे बर्फ और मलबे का एक तेज प्रवाह होता है, जबकि भूस्खलन में आप देखें तो किसी ढलान से नीचे चट्टान या मलबे का संचलन होता है, यानी कि आप देखें कि चट्टान या मलबे का खिसक के गिरना, ठीक है। और हिमस्खलन आमतौर पर भारी बर्फबारी और लंबवत ढलान वाले पहाड़ी इलाकों में होता है। दूसरी ओर आप देखें भूस्खलन विभिन्न प्रकार के वातावरण में भी हो सकता है। इसकी शुरुआती भारी वर्षा, भूकंप, ज्वालामुखी गतिविधियां अथवा मानवीय गतिविधि जैसे विभिन्न कारकों से भी हो सकती है। हिमस्खलन और भूस्खलन दोनों ही संभावित रूप से खतरनाक और घातक हो सकते हैं और उनके बचने के लिए आवश्यक सावधानी बरतना अत्यंत आवश्यकता होता है, आवश्यक होती है। और देखिए आपदा प्रबंधन हेतु भारत की तरफ से प्रयास भी किए गए हैं कि अगर इस तरह की कोई आपदा आती है तो क्या किया जा सकता है। राष्ट्रीय आपदा मोचन बल की स्थापना, एनडीआरएफ के बारे में सुनते हैं ना। भारत का राष्ट्रीय आपदा मोचन बल आपदा प्रतिक्रिया के लिए समर्पित विश्व का सबसे बड़ा तीव्र प्रतिक्रिया बल है, जिसकी सहायता से भारत ने सभी प्रकार की आपदाओं के प्रभाव को तेजी से कम किया है। क्या किया है? कम किया है। अगर हम लोग एनडीआरएफ की स्थापना की बात करें तो आप देखेंगे इसकी स्थापना कब हुई थी? 2006 में हुई थी, ठीक है। और नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। विदेशी आपदा राहत के रूप में भारत की भूमिका, तो भारतीय सैन्य संसाधन अब देश की अंतर्राष्ट्रीय मानवीय सहायता का एक बड़ा हिस्सा है। राहत आपूर्ति आमतौर पर नौसेना के जहाजों, विमानों द्वारा भेजी जाती है। नेबरहुड फर्स्ट की अपनी कूटनीतिक रणनीति के अनुसार सहायता प्राप्त करता कई देश दक्षिण और दक्षिण पूर्व एशिया के भी हैं इसमें। क्षेत्रीय आपदा तैयारी में योगदान, तो बहु क्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग के लिए बंगाल की खाड़ी पहल बिम्सटेक के संदर्भ में भारत ने कई आपदा प्रबंधन अभ्यासों की मेजबानी भी की है, जो एनडीआरएफ साझेदार राज्यों के साथ विभिन्न आपदाओं से निपटने के लिए विकसित तकनीक का प्रदर्शन करेगा। और बिम्सटेक की अगर हम लोग बात करें तो इसके संगठन के बारे में भी याद रखिएगा, Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Techno Technical and Economic Cooperation की बात हो रही है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ संतानवे में हुई थी। ढाका बांग्लादेश में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। इसके सदस्यों की बात करें तो बांग्लादेश, भूटान, भारत, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका, थाईलैंड आपको देखने को मिलेंगे। 6 जून उन्नीस सौ संतानवे में इसकी स्थापना हुई थी। और इसमें एक बात आप लोग याद रखिएगा, इस तरह के जो संगठन होते हैं उनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं, तो एक सामान्य जानकारी जरूर रखा करिएगा। जलवायु परिवर्तन संबंधी आपदा प्रबंधन, तो भारत ने आपदा जोखिम न्यूनीकरण सतत विकास लक्ष्यों 2015 से जो 2030 तक आप लोग 17 देखते हैं ना, सतत विकास लक्ष्य, उन्हीं की बात हो रही है। जलवायु परिवर्तन पर पेरिस समझौते के लिए सेंदाई फ्रेमवर्क को अपनाया है, जो सभी डीआरआर और आप देखेंगे कि जलवायु परिवर्तन अनुकूल एवं सतत विकास के मध्य संबंध को स्पष्ट करता है। नाथुला के बारे में अगर हम बात करें तो नाथुला विश्व की सबसे ऊंची मोटर परिवहन सड़कों में से एक है, जो भारत तिब्बत सीमा पर समुद्र तल से 14,450 फीट की ऊंचाई पर स्थित हिमालय की चोटियों में स्थित एक पहाड़ी दर्रा है। नाथुला का अर्थ होता है सुनने वाले कान और ला का अर्थ होता है पास। यह भारत चीन के बीच एक खुली व्यापारिक सीमा चौकी है और सिक्किम राज्य में स्थित अन्य दर्रे जेलेपला दर्रा, डोंकिया दर्रा, चिवा चिवा भं, भंजंग जंग दर्रा ये देखने को मिलेंगे। कई बार पूछ लेते हैं कि ये दर्रा कहाँ है, ये दर्रा कहाँ है, किस राज्य में, तो आप लोग जरूर याद रखिएगा। ये सिक्किम आपको दिखाई दे रहा है ना, यहीं की बात हो रही है। और अन्य दर्रे हैं कुछ भारत की महत्वपूर्ण, जैसे ये दर्रा हो गया, किस किसको जोड़ती है, क्या विशेषता है। जैसे बन बनिहाल दर्रा, ये आप लोगों को कश्मीर घाटी को बाह्य हिमालय और दक्षिण में मैदानी इलाकों के साथ जोड़ता है। बारालाचा ला दर्रा, ये हिमाचल प्रदेश की लाहौल को लेह से जिले से जोड़ता है। फोटू ला दर्रा, ये लेह को कारगिल से जोड़ता है। रोहतांग दर्रा कुल्लू घाटी को हिमाचल प्रदेश की लाहौल और स्पीति घाटी से जोड़ता है। ये कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है कि रोहतांग दर्रा किससे जोड़ता है, तो आप लोग कहेंगे कि कुल्लू घाटी को हिमाचल प्रदेश की लाहौल और स्पीति घाटी से जोड़ता है। अगर आपसे पूछे कि सिपकी ला दर्रा हिमाचल प्रदेश को तिब्बत के स्वायत्त क्षेत्र से जोड़ता है। अगर आपसे पूछे कि जेलेप ला दर्रा कहाँ, सिक्किम को तिब्बत तिब्बत के स्वायत्त क्षेत्र से जोड़ता है। नाथुला दर्रा सिक्किम को तिब्बत के स्वायत्त क्षेत्र से जोड़ता है। लिपू लेख दर्रा ये भारत की चौरडन घाटी को तिब्बत के स्वायत्त क्षेत्र से या उत्तराखंड, चीन और नेपाल के ट्राई जंक्शन पर स्थित है। खारदुंगला ये लद्दाख को सियाचिन ग्लेशियर से यह विश्व का सबसे ऊंचा मोटर वाहन योग्य दर्रा है। बॉमडीला दर्रा ये अरुणाचल प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा। कहाँ? अरुणाचल प्रदेश में। तो इस तरह से आप लोग इतनी जानकारी इसके बारे में याद रखिएगा। और इन्हीं घटनाओं से आप देखते हैं सिविल सर्विस हो, स्टेट PCS हो, वनडे एग्जाम हो, इनमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कई बार पूछ भी लेता है। ठीक है, आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। आपका कोई सवाल हो, मेरे लिए सुझाव हो तो आप लोग जरूर बता सकते हैं।